इंडिया के नदर लॉंच करने जा रहे है जो कि इस फोन को इन्हों ने अपना चाइना के नदर लॉंच कर दिया और यह चीज आईक्यू कंपनी ने अफसलिय आनॉंस्मेंट कर दे कि यह फोन आपको इंडिया के अंदर 12 दिसंबर को देखने को मिल जाएगा अगर आप लोग इंट्रेस्टीड हो इस फोन को बाइक करने के लिए तो 12 दिसंबर के बाद आप जाके इस फोन को एमजोन के थूरू बाइक कर सकते हैं इमजोन पर आपको देखनों को मिल जाएगा अब फोन तो 12 दिसंबर को लांच हो जाएगा बट उससे पहले हम बात करें कि इस फोन के इंदर क्या चीज़ी देखनों को मिल सकते हैं और क्या यह फोन जो है एक वैल्ली फॉर मनी होने वाला है या फिर नहीं इन सभी देख सकते हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब किया करो अगर आप लोग चाहते हो कि मुझे थोड़ा सपोर्ट करो ताकि मैं आप लोगों को इसकी अन्बॉक्सिंग और उससाथ रिव्यू की वीडियो भी जो प्रवाइट कर सकते हूं तो सबसे पहले हम बात करते तो कितने model देखने मुलेंगे एक है iq 2 और एक है iq 12 प्रो तो दोनों ही फोन जो एक काफी पावरफुल होने वाले अब हम बात करें इस फोन केंदर डिस्प्ले साइज देखने को मिल सकते है तो फोन के इंदर 6.78 इंच की FHD पलस एक Amoled १िस्प्ले देखने को मिल जाए जानि कि 120 हट्ज से उपर हो चुका है 144 हट्ज रिफ्रेशेट तो आपको जो डिस्प्ले के अंदर ब्राउजिंग का एक्सपिरेंस और जो गेमिंग का परफेक्ट है अगर आप आउट्डोर में डिरेक्ट सनलाइट के अंदर यूज करते हो तब भी जो इसकी डिस्प्ले आपको क्लियरली विज्वल दिखाए देगी कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है तो अगर आप लोग कंटेंट कंजूम करते हो तो डिस्प्ले आपको अच्छी देखने को मिल जाएगा क्योंकि इस फॉन के अंदर आपको डिस्प्ले में HDR 10 और HDR 10 प्लस अगरा कभी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा तो डिस्प्ले वाई अगर हम बात करें फॉन की तो display इस phone आपको काफी powerful देखने को मिल जाएगा अब उसी के साथ अगर बात करें इस phone के अंदर performance की कि क्या performance होने वाली phone के अंदर तो phone के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा callcom snapdragon 8 gen 3 वाला processor जो की 4 nanometer technology पे based है और इस phone के अंदर आपको जो processor की speed है वो काफी powerful देखने मिल है क्योंकि यह अभी तक का android के अंदर सबसे flexible लेवल का processor है अगर हम बात कर ले आइफोन की तो इसके अंदर भी जो हमें देखने को मिला है A17 Pro और उसके बाद हम देखते हैं इसको जो की है callcom snapdragon 8 gen 3 वाला processor जो की लेटली काफी जादा powerful है साथ ही साथ अगर हम बात करें इस पर gaming वगरा की तो आप इसके अंदर मैक्स fps और मैक्स सेटिंग पर gameplay कर सकते हो खासका अगर मैं बात कर लों 20 अमाई वगरा की या फिर अब भी जितनी भी गेम्स जो है अवेलबल है आपके प्ले स्टोर पर जितनी भी गेम्स अवेलबल है वह सारी गेम आप इस पर रन कर सकते हो क्योंकि इसके नदर आपको performance और graphic जो काफ इची देखने को मिल जाती है साथ साथ अगर हम बात करें कि इसके नतर में कितने वेरियंट देखने को मिल सकते है तो इसके दर आपको दोवेरियंट देखने को मिल जाएंगे जो की एक है 12Gb RAM प्लस 256gb STORES और जो दूसरा वेरियंट है वह है 16gb RAM प्लस 512gb STORES तो यह storage आपको देखने को मिल जाएग तो वह आपको UFS 4.0 के साथ देखने को मिल जाएगा जिसका मतलब कि read and write की speed में आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी आपको काफी जदा fast देखने को मिल जाता है फोन performance आपको एकदम boost मिलेगी इसके अंदर तो performance आप बिल्कुल भी इसमें फिकर मत करना performance आपको काफी देखने को मिल जाएगी तो बात यह हो गई performance की अब अगर हम बात करें इसके अंदर ओपरेटिंग सिस्टम की तो फोन के अंदर देखने को मिल जाएगा out of the box android 14 अब iq company आने वाले साथ अपडेट देखने मिले यह तब हो जाएगा जब iq companies को 12 of December को लांच करेंगी इंडिया कंदर तब पता जाएगा कि कितने साल तक अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा और आप बात करें इस फोन के इंदम इसके कैमरे की तो फोन की रियर में आपको इसके फोन मेगा पिक्सल का टेली फोटो लेंस देखने को मिल जाएगा जो की हेंड्रेड एक्स जूम तक हो सकता है तो आप काफी दूर बैठे लोगों की जो है फोटो क्याप्चर कर सकते हो वीडियो बना सकते हो तो यह चीज काफी चीज होती है कि जब आप ज्यादा जूम कर तो पिक्सल जो थोड़े फटने से लगते हैं तो यह चीज देखने लाएक रहेगा कि जब फॉन फान ही लौंच हो जागा कामरा कंपैरिजन में पता जाएगा कि कितना अच्छा है इसका है जो जूम होना डिजिटल वो कितना अच्छा परफॉर्म करता है वहीं पर जो थ बनाते हो या यूटूब स्वार्ट बनाते हो और जादा सेल्फी के सोकीन हो तो इसके फ्रंट में आपको 16 मेगा पिक्सल का सिंगल सेलफी कैमरा देखने को मिल जाएगा तो आप डोनों ही कैमरे साने कि रियर कैमरे से और फ्रेंट कैमरे से दोनों से आप अच्छी खासी वीडियोग्राफियर फोटोग्राफिय कैप्चर कर सकते हो तो अभी तक सबसे अच्छा देखने मिल जाता है अब हम इसको यह भी कह सकते हैं कि यह अभी तक आईक्यू सीरीज के अंदर सबसे फ्लैक्सिव लेवल का फोन माना जा सकते हैं आप जब फाइनली इंडिया के लॉंच होगा ना तब उसके बाद परफोर्मेंस चेक करने बाद पता चलेगा क्या यह सच में एक फ्लैक्सिव लेवल है या फिने कहीं सारे बड़े बड़े यूटूबर हैं जो कि इसका जो है कंपेर करेंगे और रिवीव करेंगा तो आप लोगों को पता चली जागा वैसे मैं कहता हूं कि आप लोग उनका रिवीव देखा करो जो कि एक पैसे के उसमें नहीं जो कि एक अपनी तरफ से ओपनिन देना चाहते हैं कि हाँ यह चीज फैक्ट है या फिन नहीं वैसे आप लोग चाहते हो कि मैं भी ऐसे फोन के अन्बॉक्सिंग करूं और उसी सा कनेक्ट विटी की तो फोन के अंदर आपको ब्लूटूथ वाइफाई एनेपसी जीपियर चार्जिंग के लिए चाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा फोन के अंदर साथी साथ बात करें इस फोन के अंदर सिक्योटी बैटरी और चार्जर की बट उससे पहले बात जैक इसकी आवत देखने को मिल जाएगी अब बात करें कि आ therapists के अंदर हम इसके सेक्योरटी बैटरी और चार्जर की साथी साथ खेस अंलोग की बैटरी Plus 120 व defending charger को सपोर्ट को मिल जाएगा साथिसाथ चार्ड थेखनों को मिल जाएगा खर और यह भी भास तो इन तर्टी मिनिट्प युद्छ थैसे जीरो से 100% तक मैं आपको नहीं बता रहा है जब फोन लाउंच होगा तो इतने की आसपास फोन फुल चार्ज हो जाएगा तो अगर आप लोग इंट्रस्टीड हो इस फोन को बाइक करने के लिए तो आप इसको बाइक कर सकते हैं जो की बताते हैं उन्होंने बताया कि इस फो की आप लोगों क्या रखता है कि इंडिया के अपने दोनों को किस प्राइस पॉइंट पर लॉंच कर सकती है जो मैंने प्राइस बताईए उसी पर या उससे भी थोड़ी बहुत आप हो सकती है अगर प्राइस फिलेक्ट होती तो उसका भी अपडेट आपको मिल जाएगा तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आगी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक से ज